हेलो बच्चों, मेरा नाम जगदीप है और मुझे 18 सालों से इकोनॉमिक्स पढ़ाने का एक्सपीरियंस है। क्योंकि इन 18 सालों में मैंने हर बोर्ड के बच्चे को पढ़ाया है, इसीलिए मुझे सारे बोर्ड्स के पेपर पैटर्न्स, आंसरिंग टेक्निक्स की इन्फॉर्मेशन है। अगर आप इस इन्फॉर्मेशन को जानना चाहते हो तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना। अपने पिछले वीडियो में हमने law of diminishing marginal utility के बारे में बात की थी। इस वीडियो में हम उसके एक्सेप्शंस को पढ़ेंगे। तो लॉ ऑफ DMU यानी कि diminishing marginal utility क्या बताता है? एक्सेप्शंस पढ़ने से पहले एक छोटा सा रिकैप कर लेते हैं कि DMU में क्या पढ़ा था, what was law DMU all about, है ना। सो लॉ ऑफ DMU ये कहता है, यानी कि law of diminishing marginal utility ये कहता है कि जैसे जैसे एक गिवन कमोडिटी की क्वांटिटी हम ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, ज़्यादा खाते हैं, हर एक एडिशनल कमोडिटी की यूनिट जो हम कंज्यूम कर रहे हैं, खा रहे हैं, उससे मिलने वाली हैप्पीनेस यानी कि उससे मिलने वाली यूटिलिटी, जिसे हम मार्जिनल यूटिलिटी बोलते हैं, वो कम होती है। ठीक है, वही मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, as more units of a commodity are consumed the utility obtained from this consumption decreases. ठीक है, ये लॉ कहता है। अब एक्सेप्शंस वो सिनेरियो है जो इस लॉ को वॉयलेट करते हैं। वॉयलेट करना मतलब इस लॉ को फॉलो नहीं करते, उसके अपोज में चलते हैं, उसके विपरीत चलते हैं। ठीक है, सो एक्सेप्शंस क्या कहते हैं कि भाई जैसे जैसे एक यूनिट हम कमोडिटी का ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, उस एक एडिशनल यूनिट से मिलने वाली यूटिलिटी यानी कि मार्जिनल यूटिलिटी भी इंक्रीज होगी। तो यहाँ पे हमारी मार्जिनल यूटिलिटी कम हो रही थी, जो कि लॉ की स्टेटमेंट थी, और एक्सेप्शंस में ये मार्जिनल यूटिलिटी बढ़ रही है, जो कि एक्सेप्शंस है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्या क्या एक्सेप्शंस है, ऐसे कौन से सिचुएशंस हैं जहाँ पे ये कंडीशन एप्लीकेबल है। तो ये पहला एक्सेप्शन है, ये पहली सिचुएशन है, इसे हम बोलते हैं कलेक्शन ऑफ रेयर थिंग्स। वो चीज़ें जो बहुत रेयर हैं, कम मिलती हैं, जब उनकी कलेक्शन कोई करता है, उनको जब कोई इकट्ठा करता है, तो उस एक एडिशनल यूनिट को जो हम अपने कलेक्शन में ऐड करते हैं, उससे हमारी सेटिस्फैक्शन बढ़ती है। अभी ऐसी कौन सी चीज़ें हैं, एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ लिख रखी हैं, आर्टिफैक्ट्स हैं, पुराने कॉइन्स हैं, स्टैम्प्स हैं, भले आप अपनी कंट्री के इकट्ठे कर रहे हो या दूसरी कंट्रीज़ के इकट्ठे कर रहे हो, पोस्ट कार्ड्स हैं या आर्ट वर्क है। तो इन, इन चीज़ों को जब आप जमा करते हो, इकट्ठे करते हो, कलेक्ट करते हो, तो हर एक एडिशन जो आपकी कलेक्शन में आ रही है उससे आपको मिलने वाली यूटिलिटी कम होने के बजाय बढ़ रही है, इसीलिए ये एक एक्सेप्शन है।
ठीक है, उसी तरह से बुक्स पढ़ना, सॉन्ग्स, गाने सुनना या पोइट्री, कविताएं रीड करना, इससे भी हमारी एडिशनल यूनिट कंज्यूम करने पे मार्जिनल यूटिलिटी जो है बढ़ जाती है। अब ये वाली जो कंडीशन है, ये वाली जो सिचुएशन है, आप सभी ने एक्सपीरियंस की होगी। आज भी हम गोल्डन एरा के गाने सुनते हैं ना, गोल्डन एरा के गाने कौन से हैं? वो पुराने ज़माने के गाने, वो आज भी उतने ही सुंदर लगते हैं, उतने ही ब्यूटीफुल लगते हैं, उतने ही सुनने में उनको मज़ा आता है। इतना ज़्यादा कि आज की फिल्में भी उन गानों को रीमिक्स कर कर के अपनी मूवीज़ में ऐड कर रही हैं, है ना। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि उसको सुनने से हम ऊब नहीं रहे, हमें अच्छा लगता है उसको सुनने से। जितनी बार हम उस गाने को सुनते हैं उतनी बार हमें अच्छा लगता है, हमें मज़ा आता है। तो मार्जिनल यूटिलिटी जो है वो कम होने के बजाय बढ़ जाती है। उसी तरह से अगर आप कोई पर्टिकुलर नॉवल पढ़ रहे हो, बुक पढ़ रहे हो, तो आपने एक बार पढ़ ली, फिर आप दोबारा उसे पढ़ते हो, तो जब दोबारा पढ़ रहे हो तब भी आपको वो उतना ही मज़ा दे रही है, उतना ही अच्छा लग रहा है, या शायद उससे पहले पहले से ज़्यादा अच्छा लग रहा है, पर बोर नहीं हो रहे। तो ये जो सिचुएशन है ये लॉ के अगेंस्ट चली गई है, क्योंकि एडिशनल यूनिट कंज्यूम करने से बोरियत आने के बजाय आपको मज़ा आ रहा है। ठीक है, अभी अनदर कैटेगरी है, ये कंडीशन या सिचुएशन नहीं है, ये एक तरीके के लोग हैं, इन्हें हम बोलते हैं कंजूस। वैसे कंजूस के साथ क्या ऐड किया जाता है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, जानना चाहूँगी हर स्टेट में कंजूस के लिए क्या-क्या वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं और क्या बोला जाता है। ज़्यादातर हम बोलते हैं कंजूस मक्खी चूस, है ना। तो ये, ये कंजूस लोग क्या हैं? ये बेसिकली वो लोग हैं जो पैसा खर्चा करने से कतराते हैं, और जब इनके पास पैसा एडिशनल आता है तो हर एडिशनल यूनिट जो इनकी कलेक्शन में जा रहा है उससे उनकी एक्स्टसी बढ़ती है, उनकी खुशी बढ़ती है, उनकी मार्जिनल यूटिलिटी बढ़ जाती है, जो लॉ के अगेंस्ट जा रही है। हम लॉ को वॉयलेट कर रहे हैं यहाँ पे। वॉयलेट करने का मतलब है कि हम लॉ को फॉलो नहीं कर रहे। लॉ कहता है कि एडिशनल यूनिट मिलने से मार्जिनल यूटिलिटी या उससे मिलने वाली खुशी कम होनी चाहिए, पर इन जनाबों के लिए भाई ये खुशी बढ़ जाती है, उन्हें अच्छा लगता है जब उनके पास उनकी तिजोरियों में एक एडिशनल यूनिट पैसे का जमा होता है। ये कुछ हद तक इससे रिलेट करता है, सेम फैक्टर है कि भाई जितनी ज़्यादा हमारे पास ये चीज़ें होंगी उतनी ज़्यादा हमें इससे सेटिस्फैक्शन मिलेगी, उतनी ही ज़्यादा हमें खुशी मिलेगी, और मार्जिनल यूटिलिटी कम होने के बजाय बढ़ रही है, इसके लिए इसे हम एक्सेप्शन में गिनते हैं। ठीक है, आई होप यहाँ तक आपको समझ में आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ड्रंकर्ड्स, ड्रंकर्ड्स यानी वो लोग जिन्हें दारू पीना या शराब पीना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और वो बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। तो यहाँ पे भी ये एक एडिक्शन के तौर पे देखी जाती है। तो क्योंकि वो एडिक्टेड है, उसे वो चीज़ एक अलग सा किक देती है, इसीलिए जितनी ज़्यादा वो कंज्यूम करेगा या करेगी, लड़कियाँ भी कंज्यूम करती हैं आजकल, तो जितना ज़्यादा वो कंज्यूम करते हैं, हर एक एडिशनल पेग यानी कि यूनिट को कंज्यूम करने से उनकी मार्जिनल यूटिलिटी बढ़ रही है कम होने के बजाय। इसके लिए इसे भी हम एक एक्सेप्शन के तौर पे गिनते हैं। ठीक है, तो इसको लिखना कैसा है? एग्जैक्टली ऐसे जैसे मैंने यहाँ लिखा है। So as a drunkard consumes more and more units of alcohol, he or she derives a higher marginal utility from each additional peg consumed. अब इसको अगर आंसर के तौर पे लिखना है तो इसमें एक चीज़ और ऐड कर देंगे, उसमें हम लिखेंगे thereby violating the law of DMU। ठीक है, लाइकवाइज पावर, पावर बिजली वाली पावर नहीं, ताकत, ठीक है, कंट्रोल, अथॉरिटी, इस चीज़ की पावर। तो जब किसी इंसान के पास पावर बढ़ती है या वो आ, अपने डेजिग्नेशन में बढ़ता है और ज़्यादा कंट्रोल उसके अंडर आता है, तो उसको उस एडिशनल पावर से और ज़्यादा हैप्पीनेस मिलती है और ज़्यादा यूटिलिटी मिलती है। ठीक है, क्योंकि किसी भी इंसान की जो डिमांड है पावर के लिए एवर राइजिंग है, कभी कोई ये नहीं बोलेगा कि मैं डिमोट होना चाहूँगा, राइट। अब हर कोई इंसान आगे बढ़ना चाहता है, ग्रो होना चाहता है, तो उस ग्रोथ से मिलने वाली जो पावर है उससे वो बोर नहीं होता, उससे वो खुश होता है, हैप्पी होता है। तो हर एडिशनल एक्विजिशन, जो जितनी भी पावर वो अक्वायर कर रहा है उससे मिल रही है या वो गेन कर रहा है, उससे उस बंदे की मार्जिनल यूटिलिटी बढ़ती है कम होने के बजाय। इसीलिए ये भी एक एक्सेप्शन है लॉ ऑफ DMU का। मान लो कोई इंसान पॉलिटिशियन है, वो एमएलए है, तो एमएलए से उसे चीफ मिनिस्टर बनना होगा, चीफ मिनिस्टर से उसका नेक्स्ट टारगेट और हायर हायरार्की में होगा, फिर वो प्राइम मिनिस्टर टारगेट करेगा। क्यों कर रहा है? क्योंकि उससे उसकी पावर बढ़ती है। तो ये पावर की जो भूख है ये कभी भी सेटिस्फाई नहीं हो पाती और जितनी ज़्यादा एक इंसान अक्वायर कर ले उतना ही ज़्यादा उसे अच्छा लगता है। इसीलिए पावर को भी हम एक एक्सेप्शन मानते हैं। अगला जो एक्सेप्शन है वो है पैसा। ऐसा कोई इंसान है जो ये वीडियो देख रहा है और ये बोले कि ओके मेरे पास जितना पैसा है मैं उतने में खुश हूँ, मुझे और नहीं चाहिए? ऐसा कोई नहीं बोलता साधु संतों के अलावा। ठीक, तो need for money is insatiable. पैसे की जो रिक्वायरमेंट है, जो नीड है, वो कभी भी ख़त्म होने वाली नहीं है। इसीलिए हर एक इंसान जब भी ज़्यादा पैसा एक्वायर करता है तो जितना उसने एडिशनल एक्वायर किया है, जितना उसने एडिशन जितना एडिशनल पैसा उसको मिला है, उससे उसकी मार्जिनल यूटिलिटी बढ़ जाती है कम होने के बजाय। ठीक है, इसके लिए मनी को भी हम एक एक्सेप्शन मानते हैं। जितना पैसा आ जाए भाई इंसानों के लिए उतना अच्छा। पैसा कभी भी पूरा नहीं पड़ता, हमेशा कम ही पड़ता है। क्यों? क्योंकि need for money is insatiable and जितना ज़्यादा एक इंसान उस पैसे को एक्वायर करेगा, जितना भी उसने एडिशनल एक्वायर किया है, उस एडिशन से वो दुखी नहीं होता, उसे बुरा नहीं लगता, उसे वो बोर नहीं होता, उससे उसे खुशी ही मिलती है और ज़्यादा खुशी मिलती है। इसीलिए marginal utility from each additional unit of money acquired goes higher. ठीक है, इसीलिए मनी को भी हम exceptions to the law of DMU में मानते हैं। आई होप आपको एक्सेप्शंस समझ में आए होंगे। इस आंसर को कैसे लिखना है, एग्जैक्टली ऐसे ही लिखना है जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है। हाँ, खाली मैंने एक चीज़ यहाँ पे नहीं लिखी है, तो यहाँ पे जो एक कंक्लूजन होता है हर एक पॉइंट का कि भाई ये ऐसे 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 ऐसी चीज़ है, इसीलिए इसको एक्सेप्शन बोला जाता है। तो वो इसीलिए इसको एक्सेप्शन बोला जाता है, मैंने नहीं लिखा क्योंकि वो रेपिटेटिव लगता है और बोर हो जाते हैं आप वीडियो में, पर एग्जाम में आपको ये लिखना पड़ेगा। तो मान लो अगर आप इस पॉइंट को लिख रहे हो, मनी वाले पॉइंट को, तो आप कैसे लिखोगे? Need for money is insatiable as people acquire more and more units of money, marginal utility from each unit tends to increase. This violates the law of DMU and hence it is an exception. ठीक है, उसी तरह से इसको भी लिखेंगे और उसी तरह से इसको भी लिखेंगे और सारे जो हमने पहले पढ़े थे वो भी। तो ये कंक्लूजन हर एक पॉइंट में देते चलना कि भाई ये लॉ ऑफ DMU को जो है वॉयलेट करता है और इसीलिए ये एक एक्सेप्शन है इस पर्टिकुलर लॉ का। ठीक है बच्चों, अपने नोट्स ज़रूर बना लेना। ये सिचुएशंस बहुत कॉमन सिचुएशंस हैं, बट कभी इस तरह से हमने पढ़ी नहीं, कभी इस तरह से हमने इन्हें देखा नहीं, तो एग्ज़ाम टाइम पे इसको लिखना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है। इसीलिए जैसा लिखा है एग्जैक्टली वैसे ही लिखने की ट्राई करना, या अगर आप अपने वर्ड्स में भी लिख रहे हो तो इसका मीनिंग मत चेंज करना। ठीक है, अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगता है और अगर आप चाहते हो कि मैं आपको वन ऑन वन लेक्चर्स दूँ, स्क्रीन पे दिए नंबर पर डेफिनेटली कॉल करें या टेक्स्ट छोड़ दें। ठीक, आज की क्लास में बस इतना ही, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye now, take care.